Hello friends, तो आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे स्टडी चैनल में जिसका नाम है rules dot com. सबसे पहले तो मैं आपसे माफी मांगना चाहूंगा कि बहुत दिनों के बाद जाके अब मैं वीडियो डाल रहा हूं। और दूसरी बात यह है कि पेपर्स नजदीक आ रहे हैं, तो मैं आपके लिए एक नई प्लेलिस्ट शुरू करने जा रहा हूं आज, जिसका नाम है डी एस ए, जिस जिसे कहते हैं हम डाटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स। और इसमें हम आज सबसे पहली वीडियो देखने देखेंगे कि infix to postfix expression. ठीक है, आगे जाके मैं इस प्लेलिस्ट में और भी वीडियो डालने वाला हूं, तो स्टे ट्यून्ड फॉर that. तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम infix expression देखेंगे। ये है infix expression, जो कि इसमें जो ऑपरेंड्स है वो एकदम सही जगह पे है, जैसे कि पोस्टफिक्स भी नहीं है और प्रीफिक्स भी नहीं है। ठीक है, तो इसे हम कहेंगे infix expression. इस एक्सप्रेशन को हम पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करने वाले हैं। ठीक है, तो वो कैसे कन्वर्ट करते हैं वो हम देखेंगे। ठीक है, तो आपको अगर ऐसे क्वेश्चन आया पेपर में तो आपको उसे ऐसे कॉलम्स करके उसमें पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करना है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये एक डॉलर का सिंबल है यहाँ पे, तो ये डॉलर का सिंबल और ज्यादा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक्सपोनेंट किसे कहते हैं इसे। अगर ऐसे अलग तरह के सिंबल्स आपके क्वेश्चन में पूछे जाते हैं तो आपको वहां पर स्पेसिफाई किया जाएगा कि ये सिंबल वहां पे किस वजह से और ये सिंबल वहां पे किस एक्सप्रेशन को, किस ऑपरेशन को स्पेसिफाई कर रहा है। जैसे कि यहाँ पर ये डॉलर का सिंबल एक्सपोनेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो ऐसे अगर अलग सिंबल आते हैं तो आपको वहां पर स्पेसिफाई किया जाएगा। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा जो स्टैक होगा, आपको ऐसे तीन कॉलम्स बनाने होंगे, स्टैक, इनफिक्स और पोस्टफिक्स। जो पोस्टफिक्स में आएगा वो हमारा एक्सप्रेशन होगा, फाइनल एक्सप्रेशन। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा जो स्टैक है वो एम्प्टी है, फर्स्ट के लिए बता रहा हूं मैं। फिर हमारा इनफिक्स में पूरा एक्सप्रेशन एज it is आ जाएगा, जैसे कि bracket start a plus b star मतलब into c minus in bracket d minus e bracket close dollar symbol and f plus g। ठीक है, ये पूरा एक्सप्रेशन आ गया इनफिक्स में। अब पोस्टफिक्स भी हमारा जो है वो एम्प्टी रहेगा फर्स्ट इनिशियल कंडीशन में। ठीक है, आगे जाके हमारा स्टैक में आएगा ये ब्रैकेट, सिर्फ एक ही ब्रैकेट आएगा, फिर ये एक्सप्रेशन रह जाएगा। ये ब्रैकेट तो निकल गया स्टैक में, तो रह गया क्या, ये पूरा एक्सप्रेशन इस ब्रैकेट को निकाल के। तो अब हम ये लिखेंगे bracket start a plus b bracket close star c minus in bracket d minus e bracket close bracket close dollar symbol F plus G. ठीक है, अब भी हमारा जो पोस्टफिक्स का कॉलम है वो भी अभी भी कॉलम एम्प्टी रहेगा। आगे जाके ये भी ब्रैकेट स्टैक में ऐड हो जाएगा जो कि इस तरह, और ये एक्सप्रेशन रह जाएगा ए से आगे A plus B bracket close star C minus in bracket D minus E bracket close star dollar symbol in bracket F plus G. ठीक है, तो अभी भी हमारा जो पोस्टफिक्स है अभी भी एम्प्टी रहेगा। तो अब जाके पोस्टफिक्स में एक्सप्रेशन जाएगा जो कि है ए। ठीक है, तो अभी भी हमारा जो स्टैक है वो स्टैक में सिर्फ ये दो ब्रैकेट्स रह जाएंगे। यहाँ पर ए तो निकल गया, तो अब रह गया सिर्फ plus B bracket close star C minus in bracket D minus E bracket close bracket close dollar symbol in bracket F plus G. अब हमारा आएगा यहाँ पे पोस्टफिक्स में ए एक्सप्रेशन। ठीक है, आपको नहीं दिख रहा होगा, मैं थोड़ा जूम कर देता हूं। ठीक है, हाँ, तो अब आगे देखिए ये प्लस जो एक्सप्रेशन है वो अब जाएगा स्टैक में, तो स्टैक में हो जाएगा ये bracket start bracket start plus, यहाँ पे रह गया B bracket close star C minus in bracket D minus E bracket close dollar symbol in bracket F plus G. ठीक है, तो अभी भी हमारा जो पोस्टफिक्स है उसमें सिर्फ रह गया ए। अब बी को निकालेंगे हम बाहर, तो यहाँ पर B as it is same रहेगा, ये बी तो निकल गया, ये रह गया अब C C minus in bracket D minus E bracket close dollar symbol F plus G. ठीक है, तो अभी भी हमारा जो स्टैक है वो खाली। तो अब हमारे साथ ए के बाद आएगा बी एक्सप्रेशन। ठीक है, तो बी जो है वो ऑपरेट ऑपरेंड है, इसलिए बी ए के साथ आ जाएगा पोस्टफिक्स में। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है जो ब्रैकेट स्टार्ट हुआ और ये प्लस और ये ब्रैकेट क्लोज, यानी कि ये जो है एक्सप्रेशन ये पूरा खत्म हो जाएगा यहाँ पे और रहेगा सिर्फ एक ही ब्रैकेट। ठीक है, ये ब्रैकेट दोनों कैंसिल हो जाएंगे और जो अंदर जो एक्सप्रेशंस होंगे जैसे कि प्लस माइनस जो ऑपरेशंस सिंबल्स होंगे वो सिंबल्स जाएंगे पोस्टफिक्स में। ठीक है, तो यहाँ पर हम ये तो चला गया, अब यहाँ पर रह गया सिर्फ star C minus in bracket D minus E bracket close star dollar symbol F plus G.
तो यहाँ पर आ गया ए प्लस बी और ये पूरा खत्म हो जाएगा। मैंने आपको ये सिर्फ बताया है, पर यहाँ पर सिर्फ एक ही ब्रैकेट रहेगा, ठीक है। तो आगे देखिए यहाँ पर ये स्टार अब स्टैक में आ जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा स्टार्ट ब्रैकेट और ये स्टार सिंबल यहाँ पे रह गया C minus in bracket D minus E bracket close bracket close dollar symbol in bracket F plus G और यहाँ पर अभी भी A plus B A sorry A B plus हो गया। अब यहाँ पे C बाहर निकलेगा और C जाएगा यहाँ पे पोस्टफिक्स में और स्टैक एज it is रहेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर माइनस ये bracket start D minus E bracket close dollar symbol in bracket F plus G रहेगा यहाँ पर सिर्फ, और यहाँ पर आएगा ए बी प्लस सी, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब ब्रैकेट क्लोज होता है तब ब्रैकेट में जितने भी सिंबल्स आए हुए हैं, जैसे कि इस ऑर्डर में, जैसे कि अभी ये प्लस आ गया और इसके बाद अगर माइनस का एक्सप्रेशन होता और सब्ट्रैक्शन का एक्सप्रेशन होता या एडिशन का एक्सप्रेशन होता तो सबसे पहला एडिशन आता और फिर बाद में जो सबसे पहले एक्सप्रेशन आया था वो बाद में आ जाएगा, ठीक है। मैं आपको आगे भी जाके इस पे वीडियो बनाने वाला हूं तो आपको वहां पर भी क्लियर हो जाएगा। अब आएगा ये माइनस का साइन, माइनस का साइन जाएगा फिर से एक बार स्टैक में। अब देखिए स्टैक में जो है वो ऑलरेडी यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का यानी कि स्टार सिंबल है, तो स्टार सिंबल की जो प्रायोरिटी होती है वो माइनस ऑपरेशन के प्रायोरिटी से ज्यादा होती है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो स्टार है ऑपरेशन है मतलब मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन है वो हम यहाँ से पॉप करेंगे और सब्ट्रैक्शन सिंबल को यहाँ पर पुश करेंगे और ये स्टार सिंबल हम डालेंगे पोस्टफिक्स में, यानी कि A B plus C star, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा स्टार्ट ब्रैकेट सब्ट्रैक्शन, यहाँ पे आएगा D minus E bracket close bracket close dollar symbol F plus G यहाँ पे रहेगा और यहाँ पे होगा A B plus C star, ठीक है। इसलिए किस लिए जिसकी जो मल्टीप्लिकेशन का साइन है उसकी प्रायोरिटी जो है वो सब्ट्रैक्शन की प्रायोरिटी से ज्यादा होती है, इसलिए, ठीक है। अगर ये दोनों भी सब्ट्रैक्शन और एडिशन ये दोनों सेम प्रायोरिटी के बिट्स है, तो अगर ये दोनों अभी यहाँ पर जो मल्टीप्लिकेशन का साइन है इस जगह पे अगर जो अब अगर प्लस का सिंबल होता तो वहां पर दोनों भी रह सकते थे, पर इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है इसलिए हमने यहाँ यहाँ से उसे पॉप कर लिया और सब्ट्रैक्शन को पुश कर दिया। ठीक है, तो अब आगे यहाँ पर ये ब्रैकेट यहाँ पर स्टैक में आ जाएगा, ये स्टार्ट ब्रैकेट माइनस ये स्टार्ट ब्रैकेट यहाँ पर रहेगा D minus E bracket close bracket close dollar symbol start bracket F plus G, और यहाँ पर रहेगा A B plus C star. ठीक है, अब ये डी हम देखेंगे, ये हो गया, यहाँ पर स्टैक एज it is रहेगा, ये डी चला चला जाएगा पोस्ट फिक्स में, यहाँ पर रहेगा minus sorry minus E bracket close bracket close dollar symbol F plus G, और ये डी चला जाएगा सी के बाद। अब ये माइनस का सिंबल आएगा, ये माइनस का सिंबल एज it is यहाँ पर ऐसे यहाँ पर रहेगा E bracket close bracket close dollar symbol start bracket F plus G bracket close, और यहाँ पर रहेगा A B plus C star D. अब आगे ई निकलेगा बाहर इनफिक्स से, तो यहाँ पर हो जाएगा ये bracket start minus bracket start minus ये E closing bracket dollar symbol F plus G, और ये ई चला जाएगा डी के बाद, इसकी A B plus C star D E. अब देखिए ये जब ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट कैंसिल हो जाएंगे, और जो अंदर जो ऑपरेशन है जिसकी सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन, ये ऑपरेशन चला जाएगा पोस्ट फिक्स में, यानी कि डी ई माइनस हो जाएगा आगे जाके। ठीक है, तो मैं यहाँ पर वो इसकी तरह नहीं दिखाने वाला हूँ, मैं यहाँ पर डायरेक्ट करूंगा ऐसे, और यहाँ पे चला जाएगा ये एक ही bracket star symbol F plus G, और यहाँ पर होगा A B plus C star D E minus. ठीक है, ये सॉरी ये माइनस थोड़ा ऊपर था। आप देखिए ये भी ब्रैकेट यहाँ पर क्लोज हो जाएगा और हमारा जो स्टैक है वो एम्प्टी हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर रह जाएगा सिर्फ ये dollar symbol F plus G, और यहाँ पर हो जाएगा A B plus C star D E minus minus. ठीक है, क्योंकि ये दोनों भी माइनस माइनस एक्सप्रेशन यहाँ पर दोनों ब्रैकेट क्लोज हो गए तो वहां पर जो ऑपरेशन थे वो चले गए पोस्ट फिक्स में। अब यहाँ पे आप बात आती है इस सिंबल की। मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि ये सिंबल जो है वो एक्सपोनेंट को रिप्रेजेंट करता है यहाँ पर।
तो डरने वाली कुछ बात नहीं है, एज it is ये सिंबल जाएगा हमारा स्टैक में। यहाँ पर स्टैक एम्प्टी है हमारा, यहाँ पर आप एम्प्टी भी लिख सकते हैं ऐसे। तो ये डॉलर चला गया यहाँ पर और यहाँ पर रह गया F plus G bracket close. यहाँ पर एज it is expression रहेगा डी ई माइनस माइनस। अब ये ब्रैकेट यहाँ पर स्टैक में चला जाएगा, dollar symbol starting bracket F plus G bracket close A B plus C star D E minus minus. अब ये एफ चला जाएगा पोस्टफिक्स में और ये स्टैक रहेगा as it is plus G bracket close A B plus C star D E minus minus F. अब ये प्लस चला जाएगा यहाँ पर स्टैक में, तो यहाँ पर हो जाएगा dollar symbol starting bracket plus, यहाँ पर रहेगा जी ब्रैकेट क्लोज और यहाँ पर A B plus C star D E minus minus F. ठीक है, अब हमारा जी चला जाएगा पोस्टफिक्स में और यहाँ पर as it is starting bracket plus, यहाँ पर रह गया ये क्लोजिंग ब्रैकेट, यहाँ पर होगा A B plus C star D E minus minus F और जी जी। अब देखिए यहाँ पर ये ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ पर आ गया और ये starting bracket closing bracket get cancel हो जाएंगे और ये प्लस मतलब एडिशन का साइन है वो चला जाएगा पोस्टफिक्स में, जैसे कि ये यहाँ पर हमारा इनफिक्स जो है वो एंड हो चुका है एंड, और यहाँ पर एक्सप्रेशन हमारा है A B plus C star D E minus minus F G और प्लस। अब रह गया सिर्फ हमारे ये स्टार सिंबल मतलब एक्सपोनेंट सिंबल। अब ये भी चला जाएगा पोस्टफिक्स में और हमारा पूरा एक्सप्रेशन जो है वो पोस्टफिक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसे कि A B plus C star D E minus minus F G plus star symbol. तो इस तरीके से हम infix to postfix expression कर सकते हैं। Thank you friends for watching this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, समझ में आ गया, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आगे जाके मैं इस प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो और भी डालने वाला हूँ। तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।